Namaskar Doston, अब तक विपक्षियों, पत्रकारों, एक्टिविस्टों के फोन टैपिंग के मामले सामने आते थे, लेकिन अब खबर आ रही है कि सीधे इनकी Apple आईडी को ही हैक किया जा रहा है। वो क्या बात करते हैं, किससे बात करते हैं, उनके डॉक्यूमेंट्स, डेटा, हर चीज पर किसी की नजर है। यानी अब राइट टू प्राइवेसी जैसा कुछ भी नहीं बचा है। दोस्तों, अमेरिकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स की एक रिपोर्ट के बाद भारत की राजनीति में पेगासस जासूसी मामला एक बार फिर से छाया हुआ है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया था कि भारत ने इजरायली स्पाईवेयर पेगासस को खरीदा था। दोस्तों, स्पाईवेयर एक ऐसा जासूसी वायरस होता है जो कि लगभग हर उस डिवाइस में जा सकता है जो कि इंटरनेट से जुड़ी हुई होती है या उन डिवाइसेस में इंटरनेट का यूज हो रहा होता है। इसे स्पाईवेयर इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये बिना आपसे पूछे आपके मोबाइल, लैपटॉप जैसे, अ, डिवाइसेस में घुस जाता है और आपकी जानकारी को चोरी कर लेता है और उस जगह पर पहुंचा देता है जहां से इसे कंट्रोल किया जा रहा होता है। यानी कि सरकार पर बिना इजाजत विपक्षी नेताओं के फोन में घुसकर उनका डेटा चुराने का इतना बड़ा गंभीर आरोप लगा है। आपको बता दें, India Alliance के कई विपक्षी नेताओं ने ऐसा दावा किया है कि उन्हें Apple की ओर से राज्य प्रायोजित cyber attack की चेतावनी भी मिली है। दावे के मुताबिक इन नेताओं के आईफोन किसी भी वक्त हैक हो सकते हैं। शशि थरूर, mahuha moitra, प्रियंका चतुर्वेदी, यहां तक कि akhilesh yadav ने भी ऐसा ही आरोप लगाया है। शिवसेना नेता प्रियंका चतुर्वेदी ने कहा है, जिस तरह से मुझे कल रात चेतावनी मिली उससे पता चलता है कि ये केंद्र सरकार का पूरा प्लान है और मुझे सावधानी बरतने की जरूरत है। चेतावनी में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि ये हमले राज्य प्रायोजित हैं। केवल विपक्ष के नेताओं को ही ऐसे संदेश क्यों मिल रहे हैं? इससे पता चलता है कि बड़े पैमाने पर विपक्ष की निगरानी की जा रही है। इसकी जांच होनी चाहिए और केंद्र को इस पर स्पष्टीकरण देने की जरूरत है। प्रियंका चतुर्वेदी के अलावा टीएमसी की mahuha moitra और कांग्रेस नेता शशि थरूर और पवन खेड़ा ने भी इसी तरह के दावे किए हैं। वहीं आम आदमी पार्टी के सांसद राघव चड्ढा ने कहा है कि उन्हें Apple की ओर से राज्य प्रायोजित अटैकर्स का उनके फोन पर अलर्ट मैसेज आया है। The wire की एक रिपोर्ट के मुताबिक दोस्तों, अ, करीब ऐसे 11 नेता और संपादकों को ऐसी चेतावनी मिली है जिनमें mahuha moitra, प्रियंका चतुर्वेदी, राघव चड्ढा, शशि थरूर के अलावा, अ, एआईएमआईएम चीफ असदुद्दीन ओवैसी, सीपीआई के महासचिव और पूर्व सांसद सीताराम येचुरी, पवन खेड़ा कांग्रेस के प्रवक्ता, akhilesh yadav समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष, the wire के संस्थापक सिद्धार्थ वरदराजन, डेक्कन क्रॉनिकल के संपादक Shriram Karri, Observer Research Foundation के अध्यक्ष समीर सरन का नाम भी इसमें शामिल है। दोस्तों, इससे पहले rahul gandhi ने भी ट्वीट करके मोदी सरकार पर, अ, जनता की जासूसी करने का आरोप लगाया था। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट को ट्वीट करते हुए उन्होंने लिखा था, मोदी सरकार ने हमारे लोकतंत्र की प्राथमिक संस्थानों, राजनेताओं व जनता की जासूसी करने के लिए पेगासस खरीदा था। फोन टैप करके सत्ता पक्ष, विपक्ष, नेता, न्यायपालिका सबको निशाना बनाया। ये देशद्रोह है। मोदी सरकार ने देशद्रोह किया है। और अब न्यूयॉर्क टाइम्स की इस रिपोर्ट के दावे के मुताबिक भारत ने पेगासस को एक रक्षा सौदे के तहत साल 2017 में इजराइल से खरीदा था। हथियारों के 2 अरब डॉलर के पैकेज में लिया गया था। पिछले साल पेगासस जासूसी सॉफ्टवेयर के जरिए कई देशों में नेताओं, पत्रकारों और सामाजिक कार्यकर्ताओं के कॉल रिकॉर्डिंग करने की बात सामने आई थी। इसमें भारत का नाम भी शामिल था। अब Apple से अलर्ट मिलने के बाद इस मामले में एक बार फिर से उछाल आ गया है। इस मामले ने तूल पकड़ लिया है, क्योंकि अगर ये खबर सही हुई दोस्तों तो ये बहुत गंभीर मुद्दा है। अब लोग पूछ रहे हैं कि मदर ऑफ डेमोक्रेसी में आजकल ये सब क्या चल रहा है, विपक्ष की और पत्रकारों की जासूसी आखिर कौन करवा रहा है, इनका मकसद क्या है? कहीं लोकतंत्र में आजादी और निजता को भी ये खत्म तो नहीं करना चाहते? इनका इरादा आखिर है क्या? या फिर कहीं ऐसा तो नहीं है कि मोदी सरकार घबराई हुई है या सत्ता बचाने के लिए विपक्षियों की जासूसी पर उतर आई है? आपको क्या लगता है, हमें कमेंट करके जरूर बताइए। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।